दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि youtube channel बनाने का, youtube channel क्रिएट करने का सही तरीका क्या है, जिससे आपका youtube channel जल्दी से जल्दी ग्रो होके ज़्यादा से ज़्यादा व्यू आए आपके चैनल पे, आपके वीडियो पे। यहाँ तक कि अगर आप अपने चैनल को अच्छी तरीके से क्रिएट करते हो, सही तरीके से क्रिएट करते हो, उसके सारी सेटिंग को ऑन करते हो, तो आपको YouTube खुद आपके वीडियो को और आपके चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास रिकमेंड करेगा आपके वीडियो और चैनल देखने का। इससे क्या होगा, आपके चैनल जल्दी ग्रो हो पाएगा और ज़्यादा से ज़्यादा व्यू आ पाएगा। तो YouTube channel क्रिएट करने का सही तरीका क्या है, उस पर कौन-कौन से सेटिंग को अप्लाई किया जाता है, ये सारा का सारा चीज़ इस वीडियो में देखेंगे। दोस्तों, सबसे पहले आपको अपना youtube channel को ओपन करने के लिए आपको एक न्यू एकदम साफ सुथरा एक ईमेल आईडी की ज़रूरत पड़ेगी। ठीक है, आप अपने पुराने ईमेल आईडी से भी अपना youtube channel को बना सकते हो, लेकिन उस चैनल का ग्रो होने का कम चांस रहता है। इसलिए मैं आपको सजेशन करूंगा कि आप अपने youtube channel के लिए आपको एक न्यू ईमेल आईडी को बनाना चाहिए, जिस ईमेल आईडी का यूज आप सिर्फ और सिर्फ YouTube के लिए ही कर पाए। ठीक है, तो चलिए हम आपको दिखाते हैं कि किस प्रकार से आप अपने youtube channel के लिए ईमेल आईडी को बनाएंगे। तो सबसे पहले आपको अपना यूट्यूब एप्लीकेशन को ओपन कर लेनी है। उसके बाद से यहाँ पे ऊपर यहाँ पे आपको प्रोफाइल देखने को मिलेगा, उस प्रोफाइल पे क्लिक करनी है। उसके बाद से यहाँ पे ऐड अकाउंट का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस पे आपको क्लिक करनी है। उसके बाद से यहाँ पे क्रिएट अकाउंट पे क्लिक करनी है और उसके बाद से यहाँ पे फ्रॉम माई सेल्फ को सेलेक्ट करनी है। अब यहाँ पे सबसे ऊपर आपको अपना फर्स्ट नेम डालना है, नीचे आपको लास्ट नेम डालना है। उसके बाद से यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपको डेट ऑफ बर्थ डालना है और उसके नीचे अपना जेंडर को सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद से आपको नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है। उस तो यहाँ पे आपको create you on Gmail address पे क्लिक करना है। सबसे पहले तो यहाँ पे अपना नाम डालनी है बिना स्पेस के और उसमें कुछ नंबर्स को डाल करके नेक्स्ट पे क्लिक कर देनी है। उसके बाद से यहाँ पे आपको अपना पासवर्ड को सेलेक्ट करनी है। उसके बाद से आपको नेक्स्ट पे क्लिक करनी है। यहाँ पे नीचे आनी है और येस I am इन पे क्लिक कर देनी है। उसके बाद से फिर से आपको नेक्स्ट करनी है और फिर से आपको नीचे आनी है और I agree पे क्लिक कर देनी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो अभी अभी आपने अकाउंट बनाया है, ये ऑटोमेटिक यहाँ पे ये लॉगिन हो चुका है इस यूट्यूब में। उसके बाद से फिर से आपको अपना प्रोफाइल पे क्लिक करनी है। उसके बाद से यहाँ पे आपको योर चैनल का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस पे क्लिक करनी है। अब यहाँ पे आपको क्रिएट अ चैनल का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस पे क्लिक करनी है।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा चैनल क्रिएट हो चुका है। अब यहाँ पे आपको एक पेंसिल का आइकन देखने को मिलेगा, इस पर क्लिक करनी है। और ये देखिए ये नेम, यहाँ पे जो नेम लिखा है ये आपका चैनल का नाम है। तो आप इसे चाहते हैं तो इसे आप अपना नाम को बदल सकते हैं। चैनल के नाम को बदलने के लिए आपको यहाँ पे पेंसिल के आइकन पे क्लिक करना है। उसके बाद से यहाँ पे आप जो भी चाहते हैं अपना नाम डाल सकते हैं। तो यहाँ पे मैं दीपू मुखिया ऑफिशियल लिख करके सेव कर दिया। तो मेरा youtube channel का नाम है वो एडिट हो चुका है। तो यहाँ पे आप हैंडलेट को भी बदल सकते हैं, अपने अनुसार रख सकते हैं। तो यहाँ पे इस पेंसिल वाले आइकॉन पे क्लिक करते हैं, इस हैंडल को भी हम अपने तरीके से इसे हम कस्टमाइज़ करते हैं। उसके बाद से इसे हम सेव कर देंगे। यहाँ पे हैंडल को भी मैंने एडिट कर दिया और उसके बाद से यहाँ पे आपका ये वाला जो दिख रहा है ये आपका चैनल का यूआरएल है। यूआरएल मीन्स ये आपका चैनल का जो लिंक है, ठीक है। अब यहाँ पे आपको डिस्क्रिप्शन देखने को मिलता है, ठीक है। तो इस डिस्क्रिप्शन में आपको क्या लिखना है, तो यहाँ पे आप अपने बारे में बता सकते हैं, ठीक है, कि आप कौन-कौन से टॉपिक पे वीडियो बनाते हैं। तो यहाँ पे हम कुछ कुछ चीज़ें को लिख देता हूँ, यहाँ पे आप अपने अनुसार कुछ भी चीज़ को यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने अपने अनुसार अपने इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कुछ वर्ड लिख कर रख दिया है। हेलो दोस्तों, मेरा नाम दीपू मुखिया है और मैं इस YouTube channel पे ब्लॉग वीडियो अपलोड करता हूँ। अगर आपको ब्लॉग वीडियो देखना पसंद है तो मेरे इस YouTube channel को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। इतना करके मैं इसे सेव कर देता हूँ और आप इसे चाहते हैं तो बाद में इसे आप एडिट भी कर सकते हैं, तो इसमें कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। अब उसके बाद से यहाँ पे आपको क्लिक करके आपको अपने प्रोफाइल पिक्चर को अपलोड करनी है। प्रोफाइल पिक्चर किस प्रकार से बनाते हैं या लोगो किस प्रकार से, प्रोफाइल लोगो किस प्रकार से बनाते हैं, इसका वीडियो मैं ऑलरेडी बना करके डाल दिया हूँ। तो मैं एक यहाँ पे प्रोफाइल पिक्चर को यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। आप कोई भी प्रोफाइल पिक्चर को अपना सेलेक्ट करके इसे सेव एज प्रोफाइल पिक्चर पे क्लिक कर दीजिएगा। तो यहाँ पे कुछ ही टाइम के अंदर ये आपका प्रोफाइल पिक्चर सेव हो जाएगा। उसके बाद से यहाँ पे बैनर पिक्चर जो है, पीछे वाला ये बैनर पिक्चर, इस पे आप क्लिक करके आप अपने बैनर पिक्चर को लगा पाएंगे। तो ये बैनर पिक्चर किस प्रकार से बनाया जाता है मैं इस पे ऑलरेडी वीडियो बना दिया हूँ और उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगा। तो मैं यहाँ पे एक नॉर्मल से बैनर पिक्चर को यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ। दोस्तों भले ही आपको देखने में ऐसा लग रहा है कि आपका जो YouTube channel है बन करके रेडी हो चुका है, लेकिन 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 मैं आपको एक बात क्लियर कर दूं कि ये अभी सिर्फ और सिर्फ 10% ही इसमें सेटिंग अप्लाई हुआ है। अगर आप यहीं से छोड़ करके अपने चैनल पे वीडियो अपलोड करना शुरू कर देते हो तो आपके चैनल पे बिल्कुल भी व्यू नहीं आएगा। तो ये अभी जो हमने सेटिंग अप्लाई किया है ये सिर्फ और सिर्फ अभी YouTube एप्लीकेशन से ही किया है, अभी बहुत कुछ इसमें बाकी है, ठीक है। तो चलिए अब आगे के प्रोसेस को यहाँ पे शुरू करते हैं। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, अभी ये YouTube एप्लीकेशन को क्लोज कर देना है।
उसके बाद से यहाँ पे आपको अपनी क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेनी है। उसके बाद से यहाँ पे यूट्यूब का लोगो देखने को मिलेगा, तो यहाँ पे आपको यूट्यूब को ओपन कर लेनी है। उसके बाद से कुछ इस प्रकार से आपके क्रोम ब्राउज़र में यूट्यूब ओपन होके आएगा। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले यहाँ पे अपने प्रोफाइल पे क्लिक करनी है, इस प्रोफाइल पे। उसके बाद से फिर से यहाँ पे इस एरो पे क्लिक करनी है और उस ईमेल आईडी को सेलेक्ट करनी है जो आपने अभी अभी बनाया है अपने यूट्यूब के लिए, ठीक है। तो उस ईमेल आईडी को यहाँ पे आप सेलेक्ट कर लेना है आपको। उसके बाद से यहाँ पे आपको थ्री डॉट देखने को मिलेगा सबसे ऊपर, तो इस थ्री डॉट पे आपको क्लिक करनी है। उसके बाद से यहाँ पे आप देख सकते हैं डेस्कटॉप साइट आपको देखने के एक ऑप्शन मिलेगा। आपको इस डेस्कटॉप साइट के बगल में जो ये बॉक्स बना है इस पे आपको एक बार क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे आपको जूम कर लेनी है। जूम जैसे यहाँ पे फोटो किया जाता है वैसे आप टू फिंगर पे करके, टू फिंगर का यूज़ करके आप इसे जूम कर सकते हो और टू फिंगर से ही आपको यहाँ पे नीचे खींचना है और आपको ऊपर की तरफ आना है और यहाँ पे आपको प्रोफाइल पे पहुँच जाना है। तो यहाँ पे आपको प्रोफाइल पे क्लिक करना है, ठीक है। उसके बाद से यहाँ पे आपको मिलेगा यूट्यूब स्टूडियो का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस पे आपको क्लिक कर देनी है।
उसके बाद से यहाँ पे आप देख सकते हैं वेलकम टू यूट्यूब स्टूडियो, ऐसा करके आपके सामने एक पेज, तो यहाँ पे आपको कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है।
यहाँ पर आपको जूम करके आना है, देखिए तो यहाँ पे आप जूम करके आइएगा तो यहाँ पे आपको सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा देखने को सबसे नीचे। देखिए मैं इसे छोटा करके आपको अभी दिखाता हूँ, देखिए नीचे जा रहा है, ठीक है। तो उसी प्रकार से यहाँ पे आपको जूम करके यहाँ पे नीचे की तरफ आना है। उसके बाद से यहाँ पे आपको सेटिंग का ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो इस सेटिंग के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देने हैं। उसके बाद से इसे आप छोटा करनी है और यहाँ पे आप चैनल का ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो चैनल पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद से यहाँ पे बेसिक इन्फॉर्मेशन में आते हैं, तो बेसिक इन्फॉर्मेशन में सबसे आपका जो फर्स्ट ऑप्शन देखने को मिलता है कंट्री ऑफ, तो यहाँ पे आपको कंट्री ऑफ रेजिडेंट में आपको अपनी कंट्री को सेलेक्ट कर लेनी है। इससे क्या होगा कि आप जब भी YouTube पे वीडियो डालोगे तो आपके वीडियोस को YouTube क्या करेगा, इंडिया के लोगों को सजेशन करेगा आपके वीडियोस को, ठीक है। तो यहाँ पे आपको अपनी कंट्री को सेलेक्ट कर लेनी है, इंडिया को सेलेक्ट कर लेनी है। यहाँ पे इंडिया है तो मैंने इंडिया को सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद से दूसरा यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिलता है आपको कीवर्ड्स। देखिए कीवर्ड्स का क्या काम है यहाँ पे, तो यहाँ पे जब भी आपका कोई चैनल सर्च करके मंगाएगा यूट्यूब से, तो यहाँ पे वो कीवर्ड्स बहुत ही काम करता है, ठीक है। बिना कीवर्ड्स के आपका चैनल जो है जल्दी से वो यूट्यूब एप्लीकेशन में सर्च लिस्ट में आएगा ही नहीं, ठीक है। तो यहाँ पे कीवर्ड्स डालना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे कीवर्ड्स किस किस प्रकार से डालना है, तो सबसे पहला पहला आपका जो कीवर्ड डालना है वो आपके अपने चैनल के नाम से डालना है, जो भी आपके चैनल का नाम है, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने क्या किया, सबसे पहले अपना चैनल का नाम को यहाँ पे
कीवर्ड्स में यहाँ पे डाल करके इसे ओके पे क्लिक कर देना। ओके मतलब यहाँ पे देखिए कीवर्ड में यहाँ पे आपको ये एरो वाला ऑप्शन देखने को मिलता है, इस पर क्लिक कर देना। तो यहाँ पे एक कीवर्ड्स मेरा यहाँ पे मैं डाल चुका हूँ। आपको दूसरा कीवर्ड्स कैसे करना है, कितने लोग होता है कि लेटर का अंतर रखता है, ठीक है, तो लेटर का भी अंतर रखता है, तो यहाँ पे मैं लेटर का भी अंतर करके यहाँ पे डाल देता हूँ। जैसे कि मैं अपना चैनल का ही नाम डालूंगा, सेम वही नाम डालूंगा, लेकिन यहाँ पे सबके सबके सबको स्मॉल लेटर में करके डालूंगा। मैंने सेम नाम को यहाँ पे सभी को स्मॉल लेटर में डाल करके यहाँ पे एरो पे क्लिक कर दूंगा, ओके पे क्लिक कर दूंगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दो कीवर्ड्स हो गए। साथ में यहाँ पे आपकी अपनी चैनल का जो कैटेगरी है, जिस भी कैटेगरी का आपका चैनल है, उस कैटेगरी को भी यहाँ पे लिखना है। जैसे कि कैटेगरी क्या होता है कि मान लीजिए आप किस कैटेगरी पे वीडियो अपलोड करोगे, आपका चैनल किस कैटेगरी पे है। जैसे कि मान लीजिए अगर आपका चैनल कुकिंग वाला है, अगर आपका चैनल स्पोर्ट वाला है, अगर आपका चैनल ब्लॉगिंग है, अगर आपका चैनल एजुकेशन वाला है, अगर टीचर हो आप पढ़ाते हो, तो उस प्रकार के यहाँ पे कैटेगरी जो भी है उस कैटेगरी को यहाँ पे डाल देना है। तो फिलहाल ये जो मेरा चैनल है ये ब्लॉग का चैनल है, तो मैं यहाँ पर ब्लॉग डालूंगा, ठीक है। ब्लॉग डाल करके मैं इसे ओके कर दूंगा। फिर से मैं यहाँ पे ब्लॉग वीडियो भी डाल करके ओके करूँगा, फिर से मैं ओके कर दूंगा, ठीक है। अब उसके बाद कितना लोग ऐसे सर्च करते हैं ब्लॉग चैनल, ठीक है, तो यहाँ पे मैं ब्लॉग चैनल लिख देता हूँ ताकि लोग जैसे भी सर्च करें आपका चैनल उस लिस्ट में आ जाए, जिससे आपका चैनल ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के सामने खुल करके आएगा। और अगर आपका कंटेंट उन लोगों को पसंद आएगा तो वो आपको ज़रूर से सब्सक्राइब करेंगे, आपके वीडियो को वॉच करेंगे, लाइक करेंगे, जो भी करना है वो ज़रूर करेंगे। उसके बाद से खुद के अपने नाम को कीवर्ड्स में डाल देनी है। जैसे कि मेरा नाम है तो मैं अपना नाम को भी यहाँ पे कीवर्ड्स में डाल देता हूँ, ठीक है। उसके बाद से यहाँ पे ये था बेसिक इन्फॉर्मेशन में। अब यहाँ पे आपको एक एडवांस सेटिंग्स का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस पर आपको क्लिक कर देनी है, ठीक है। तो इस एडवांस सेटिंग पे आप जैसे क्लिक करिएगा तो यहाँ पे आपको कुछ ऑप्शन, नए नए ऑप्शन खुल करके आएगा। तो यहाँ पे आपको सबसे ऊपर यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिलता है, yes set the channel as made for kids. मतलब कि अगर आप ये चैनल बच्चों के लिए बनाए हो, मतलब इस पे जो कंटेंट डालते हो, कंटेंट डालते हो वो बच्चों के लिए डालते हो, मतलब छोटे छोटे किड्स, मतलब छोटे छोटे बच्चों के लिए डालते हो, कार्टून वगैरह, एनिमेशन वगैरह, तो आपको इसको सेलेक्ट करना है। लेकिन अगर आप बड़ों वाला वीडियो को, बड़े लोगों वाले वीडियो को अपलोड करते हो, जैसे कि ब्लॉग वगैरह हो गया, कि कुकिंग हो गया, ये सब रिलेटेड, तो यहाँ पे आपको नो नो वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करनी है। इतना कर देना आपको एडवांस वाले सेटिंग में। उसके बाद से यहाँ पे आपको सेकेंड ऑप्शन देखने को मिलता है, फेदर एलिजिबिलिटी वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना। जैसे आप क्लिक करिएगा तो यहाँ पे आपको देखिए एक चीज़ यहाँ पे आपको एनेबल दिख रहा है, बाकी दो चीज़ यहाँ पे आपको डिसेबल देखने को मिल रहा है। सबसे फर्स्ट यहाँ पे आपको देखने को मिलता है स्टैंडर्ड फीचर्स, ठीक है, वो क्या है यहाँ पे एनेबल है। सेकेंड है आपका इंटरमीडिएट फीचर, तो ये वाला ऑप्शन आपका डिसेबल है। अगर आप इंटरमीडिएट फीचर को एनेबल कर देते हो, यहाँ पे अगर एनेबल इसे कर देते हो तो आप अपने चैनल पे 15 मिनट से ज़्यादा के वीडियो को अपलोड कर पाओगे। तो एनेबल इसे किस प्रकार से करना है, तो इस एनेबल वाले ऑप्शन के बगल में यहाँ पे एरो के एक ऑप्शन देखने को मिलता है, इस पे आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे आपको देखिए वेरीफाई फ़ोन नंबर का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद से कुछ इस प्रकार के पेज आपके सामने खुल करके आएगा। तो यहाँ पे आपको text me the verification code आपको यहाँ पे ऊपर वाला पे सेलेक्ट रहने देना है, ठीक है। उसके बाद से यहाँ पे अपने कंट्री को सेलेक्ट कर लेना है, इंडिया है तो इंडिया पे रहने देना है। उसके बाद से यहाँ पे अपना फ़ोन नंबर को लिख देना है, ठीक है। फ़ोन नंबर लिखने के बाद से यहाँ पे गेट कोड पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद कुछ सेकंड के बाद आपके मोबाइल नंबर पे ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को यहाँ पे डाल देनी है। उसके बाद इसे सबमिट पे क्लिक कर देनी है। यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे फ़ोन नंबर इज़ वेरीफाइड। अब आपको बैक आ जाना है और फिर से आपको क्रोम ब्राउज़र में स्विच हो जाना है। उसके बाद से यहाँ पे आप देख सकते हैं जो इंटरमीडिएट फीचर था वो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये एनेबल हो चुका है, इस पे ग्रीन आ चुका है। अब उसके बाद से यहाँ पे थर्ड वाला एक ऑप्शन आपको देखने को मिलता है एडवांस्ड फीचर। यहाँ पे ये भी डिसेबल है, इसे एनेबल किस प्रकार से किया जाता है, तो यहाँ पे आपको फिर से एरो वाले आइकन पे क्लिक करना है। उसके बाद से इसे ऊपर यहाँ पे कुछ इस प्रकार से स्क्रॉल करिएगा, एक्सेस फीचर पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद से यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार के आपके पास ऑप्शन खुल करके आएगा। तो यहाँ पे जो सबसे आसान वाला ऑप्शन है वो पहला नंबर ऑप्शन है, इस पे आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। उसके बाद से यहाँ पे नेक्स्ट पे आपको क्लिक करना है। तो जिस ईमेल आईडी से आपने अपना youtube channel बनाया है उस ईमेल आईडी पे आपको एक वेरिफिकेशन जाएगा। तो यहाँ पे आपको एक गेट ईमेल पे आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। इस पे आप जैसे क्लिक करिएगा उसके बाद से यहाँ पे आपको डन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद से यहाँ पे आपको फ़ोन को मिनिमाइज़ कर लेनी है, इसे बीच से कट कर देनी है, मिनिमाइज़ कर देनी है। उसके बाद से आपको अपने ईमेल को खोलनी है, ईमेल वाले एप्लीकेशन को खोलनी है। देखिए यहाँ पे ईमेल का एप्लीकेशन है, इसे ओपन करनी है। उसके बाद से उस वाले ईमेल आईडी में लॉगिन हो जानी है। तो मेरा वो वाला ईमेल पे मैं यहाँ पे लॉगिन हो गया। और यहाँ पे देखिए जो, जो सबसे फर्स्ट वाला यहाँ पे ईमेल आया उसे ओपन करके देखता हूँ। तो यहाँ पे आपको नीचे आना, यहाँ पे स्टार्ट वेरिफिकेशन पे आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पे आपको नीचे की तरफ आनी है और इस वाले बॉक्स में आपको चेक मार्क कर देनी है। उसके बाद से यहाँ पे I agree पे क्लिक करनी है। उसके बाद फिर से यहाँ पे आपको नीचे आनी है और, और फिर से नेक्स्ट कर देनी है।
अब उसके बाद से यहाँ पे आपके कैमरा का अलाउ मांगेगा तो इसे अलाउ कर देनी है। अब यहाँ पे आपको आपके अपने कैमरे के सामने अपने फेस को कुछ इस प्रकार से रखनी है। उसके बाद ये एरो जिस तरफ आपको सर घुमाने को बोल रहा है उस तरफ आपको इस तरह सर घुमाना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो आपका फेस है, जो आपका वीडियो है, ये वेरीफाई हो चुका है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं 24 घंटे के अंदर अंदर आपका जो ये वीडियो वेरिफिकेशन है ये कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए हम यहाँ पे यूट्यूब पे आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये अभी दो एनेबल हो चुके हैं और एक यहाँ पे पेंडिंग दिखा रहा है। तो यहाँ पे आपको सेव पे क्लिक कर देना है।
उसके बाद से यहाँ पे फिर से आपको सेटिंग पे क्लिक करनी है। उसके बाद से यहाँ पे अपलोड डिटेल्स पे क्लिक करनी है। उसके बाद से यहाँ पे आपको एडवांस सेटिंग्स एक का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस पे क्लिक करनी है। उसके बाद से यहाँ पे आपको कैटेगरी चूज करनी है। देखिए कैटेगरी चूज करना बिल्कुल बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि जब तक आप कैटेगरी सेलेक्ट नहीं करोगे तब तक आपको यूट्यूब आपके चैनल को, आपके वीडियो को उन लोगों के पास रिकमेंडेड नहीं कर पाएगा जिनको उस कैटेगरी की ज़रूरत है। ठीक है, तो यहाँ पे कर लिया। उसके बाद से यहाँ पे सेलेक्ट लैंग्वेज पे क्लिक करना है और इस पे आपको अपने हिंदी लैंग्वेज को सेलेक्ट कर लेना है, जिससे क्या होगा कि जो लोग हिंदी में वीडियो देखते हैं उन्हीं लोगों के पास यूट्यूब आपके वीडियोज़ को रिकमेंडेड करेगा। उसके बाद से यहाँ पर आपको सेव का ऑप्शन मिलेगा, इस सेव के ऑप्शन पे क्लिक करके इसे सेव कर लेनी है।
उसके बाद से यहाँ पे कस्टमाइजेशन पे आपको क्लिक करना है।
अब यहाँ पे जो पहला ऑप्शन आपको देखने को मिलता है, इस ऑप्शन में आपको अपने चैनल के रिलेटेड अपने, अपने चैनल के बारे में कुछ इस प्रकार के एक ट्रेलर वीडियो बनानी है, जिसे कोई अगर आपके YouTube channel के प्रोफाइल को चेक करता है तो उसे ये वाला वीडियो शो हो और उस वीडियो को देखकर इतना वो इम्प्रेस हो जाए कि आपके चैनल को सब्सक्राइब कर ले, सभी वीडियो को वॉच कर ले। तो इसमें आपको एक अच्छी सी ट्रेलर वीडियो लगानी है। तो उसे लगाने के लिए यहाँ पे आपको साइड में आनी है और यहाँ पे आपको एक ऐड का बटन देखने को मिलेगा। इस ऐड के बटन पे आपको क्लिक करके आप इजीली उस वीडियो को लगा पाएंगे।
अगर आपके पास एक से ज़्यादा youtube channel है तो यहाँ पे आपको फ्यूचरेट सेक्शन का एक ऑप्शन देखने को मिलता है। तो इस साइड में आइएगा तो यहाँ पे एड सेक्शन का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। इस पे आप जैसे क्लिक करिएगा इस प्लस पे, तो यहाँ पे आप अपना पॉपुलर वीडियो को लगा सकते हैं या प्लेलिस्ट को लगा सकते हैं या अपने चैनल को लगा सकते हैं। तो सबसे नीचे यहाँ पे फ्यूचरेड चैनल का ऑप्शन है, तो इस पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद से इसका टाइटल आप जो भी रखना चाहते हैं रख सकते हैं। तो मेरा एक टेक चैनल भी है, जिस चैनल पे आप ये अभी वीडियो देख रहे हो उस चैनल को यहाँ पे मैं इस चैनल में ऐड कर देता हूँ। तो मैंने टेक चैनल लिख दिया। उसके बाद यहाँ पे नीचे पे एक सर्च का ऑप्शन है, तो यहाँ पे अपना चैनल को यहाँ पे सर्च करना है। तो यहाँ पे सर्च कर किया मैं अपना चैनल का नाम लेकर के the Mukhiya technical, तो सबसे फर्स्ट में मेरा चैनल शो हो चुका है। तो ये इस पे आपको इसको सेलेक्ट कर लेना है, इसे चेक मार्क्स कर लेनी है। उसके बाद से यहाँ पे नीचे की तरफ आनी है और यहाँ पे आप देख सकते हैं एक डन का ऑप्शन है, इस पर क्लिक कर देनी है।
और यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा जो चैनल है सक्सेसफुली यहाँ पे ऐड हो चुका है।
उसके बाद से यहाँ पर आपको बेसिक इन्फो में आना है।
उसके
उसके बाद से यहाँ पे आपको नीचे आनी है और यहाँ पे एड लिंक का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस पर क्लिक करनी है। उसके बाद से यहाँ पे लिखना है आपको मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करें। उसके बाद से यहाँ पे इंस्टाग्राम के लिंक को पेस्ट कर देनी है। उसके लिए आपको इंस्टाग्राम प्रोफाइल पे जाना है और यहाँ पे शेयर प्रोफाइल पे क्लिक करना है। उसके बाद से यहाँ पे आपको कॉपी लिंक पे क्लिक करना है और आपको क्रोम ब्राउज़र में फिर से आना है और यहाँ पे आपको यहाँ पे अपने प्रोफाइल के लिंक को पेस्ट कर देना है। वैसे ही आपको जितना मर्जी उतना लिंक को यहाँ पे पेस्ट कर पाओगे एड लिंक पे क्लिक कर करके। उसके नीचे यहाँ पे आपको एक कॉन्टैक्ट इन्फो का ऑप्शन देखने को मिलता है। यहाँ पे आप अपने ईमेल आईडी को दे सकते हो। तो यहाँ पे आपको किसी दूसरे ईमेल आईडी को देना है, जिससे क्या होगा, इसे देने से क्या फ़ायदा होगा कि अगर आपको कोई स्पॉन्सरशिप मिलने वाला होगा तो स्पॉन्सरशिप देने के लिए आपको कोई भी कंपनी आपको इस ईमेल आईडी पे से संपर्क कर पाएगी या आपके सब्सक्राइबर संपर्क कर पाएंगे और आपसे बातें कर पाएंगे। उसके बाद से यहाँ पे सबसे ऊपर आपको आनी है और यहाँ पे आपको पब्लिश का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक कर देनी है। तो इतना कर लेने के बाद से आपके जो पूरा सेटिंग है पूरी पूरी हो चुकी है।
तो दोस्तों चलिए यूट्यूब एप्लीकेशन में और अपने चैनल को चेक करते हैं। लेकिन दोस्तों उससे पहले एक आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को बनाने में काफ़ी ज़्यादा मेहनत और काफ़ी ज़्यादा रिसर्च लगा है, तब जाके मैं आपके लिए इतने वैल्यूएबल कंटेंट दे पाया हूँ और आपकी हेल्प कर पा रहा हूँ। तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और साथ ही अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पे आपको काफ़ी अच्छी अच्छी जानकारी वाली वीडियो मिलती रहती है। यहाँ पे आप देख सकते हैं जो ये मेरा चैनल है बिल्कुल बन करके रेडी हो चुका है और ये बिल्कुल प्रोफेशनल चैनल के जैसे दिखने में लग रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने जो चैनल ऐड किया है वो चैनल यहाँ पे देख होम पेज पे दिखाई दे रहा है। यहाँ पे प्ले लिस्ट अभी कोई भी नहीं बना है। यहाँ पे आप कम्युनिटी पोस्ट कर सकते हो। उसके बाद चैनल में यहाँ पे मैंने एक जो चैनल को ऐड किया है वो चैनल पे चैनल के सेक्शन में भी देखने को मिल रहा है। उसके बाद से अबाउट में यहाँ पे आप देख सकते हैं डिस्क्रिप्शन मैंने जो लिखा था यहाँ पे आ चुका है। उसके बाद से यहाँ पे लिंक मैं दो चीज़ का दिया हूँ, एक इंस्टाग्राम का और एक फेसबुक पेज का, तो ये दोनों यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। उसके बाद से यहाँ ये मेरा चैनल का यूआरएल है और यहाँ पे इंडिया सेलेक्टेड है और ये यहाँ पे ज्वाइन टाइम दिखा रहा है कि मैंने इससे किस तारीख को बनाया है और उसके बाद से यहाँ पे फ़ोन वेरीफाइड दिखा रहा है। और साथ ही यहाँ पे आप देख सकते हैं इस एनालिटिक्स पे क्लिक करिएगा तो इस पे क्लिक करके आप अपने वीडियोस के बारे में पूरी डिटेल्स ले सकते हैं। सब्सक्राइबर कितना आया है, वॉच our कितना हुए हैं, व्यू कितना आया है।
अब दोस्तों यहाँ पे तो आपका चैनल बन करके पूरी तरीके से रेडी हो चुका है। अब यहाँ पे आपको एक प्लस आइकन देखने को मिलेगा, इस पे क्लिक करना। उसके बाद से आप क्रिएट और शॉर्ट पे क्लिक करके आप शॉर्ट वीडियो को अपलोड कर पाओगे। अपलोड और वीडियो पे क्लिक करके आप बड़े वीडियो यानी लॉन्ग वीडियो को अपलोड कर पाओगे। तो यहाँ पे मैं आपको एक और बात क्लियर कर देता हूँ, आपको अपनी वीडियो को जैसे तैसे अपलोड नहीं करना है। अगर आप अपने वीडियो को सही तरीके से सिस्टमेटिक ढंग से अच्छी तरीके से अपलोड करोगे तभी आपके वीडियो पे ज़्यादा से ज़्यादा व्यू आएगा और उसका ज़्यादा से ज़्यादा
चांसेस रहेगा कि आपका वीडियो वायरल हो जाए। तो वीडियो अपलोड करने का सही तरीका क्या है उस टॉपिक पे भी मैंने वीडियो बना दिया है। अगर आपको थंबनेल पोस्टर बनाना नहीं आता, देखिए थंबनेल क्या होता है कि जैसे कि यहाँ पे होम पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे जो अभी वीडियो के ऊपर ये जो सबसे ऊपर वाला ये जो पिक्चर है, ये फोटो जो शो हो रहा है, इसको थंबनेल बोलते हैं। तो अगर आपको थंबनेल बनाना नहीं आता है तो मैंने उस पर भी वीडियो बना दिया हूँ। अगर आपको वीडियो एडिटिंग करना नहीं आता है तो वीडियो एडिटिंग पे भी मैंने वीडियो बना दिया हूँ। और इन सभी टॉपिक के वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा या एंड स्क्रीन में मिल जाएगा। उसके बाद गो लाइव पे क्लिक करके आप लाइव जा सकते हैं। क्रिएट अ पोस्ट पे क्लिक करके आप फोटो को अपने youtube channel पे अपलोड कर पाओगे।
पहले अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को SUBSCRIBE कर ले, क्योंकि इस चैनल पे आपको ऐसे ही यूजफुल कंटेंट मिलते रहते हैं।